नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप? दोस्तों आज का जो हमारा टॉपिक है वो है लिमिट स्विच। दोस्तों इस प्रकार के लिमिट स्विच आपने कई मशीनों में देखी होगी। दोस्तों ये जो लिमिट स्विच है वो कॉन्टैक्ट टारगेट टाइप स्विच है, यानी कि आपने ऑटोमेशन में कई स्विचों में देखा होगा कि वो जो स्विच रहती है उसमें आ, आगे कोई मटेरियल आ जाए तो वो बिना कांटेक्ट के ही सेंस करके फीडबैक या सिग्नल देती है। मगर ये लिमिट स्विच को ये जो ऊपर वाला लीवर है उससे कटने के बाद ही वो सिग्नल देगी, यानी इसके साथ में किसी चीज़ का कांटेक्ट होता है। अब दोस्तों ये जो लिमिट स्विच है वो ऑटोमेशन में किसी चीज़ को चालू या बंद करने के लिए काम करती है, यानी किसी चीज़ को लिमिट करने के लिए। अगर मैं एक आपको उदाहरण से समझाना चाहूँ तो उसके लिए आप समझ लीजिए कि यहाँ पे एक बेल्ट है, बेल्ट कन्वेयर, और इस बेल्ट कन्वेयर पे मटेरियल चल रहा है और यहाँ पे उसकी मोटर है। अब ये जो बेल्ट कन्वेयर से बॉक्स जा रहा है इसको आपको यहाँ पे रोकना है, तो यहाँ पे आप समझ लीजिए कि लिमिट स्विच इसको लगा दिया जाए। तो दोस्तों होगा क्या कि जब भी ये मटेरियल यहाँ पे आएगा तो ये क्या करेगा, लिमिट स्विच को काट देगा और वो जो मोटर है वो बंद हो जाएगी, यानी इसको यहाँ से आगे जाने से वो लिमिट करेगा, रोकेगा। तो उसी प्रकार आपने C N C, V M C machine हो या किसी भी चीज़ में इसका उपयोग बहुत ज़्यादा देखा होगा, जहाँ पे आपको किसी चीज़ को रोकना होगा या तो फिर आगे बढ़ाना होगा। इससे हम सिग्नलिंग भी ले सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और समझते हैं कि ये जो लिमिट स्विच है वो कितने पार्ट में डिवाइड की जा सकती है। दोस्तों ये जो लिमिट स्विच है बेसिकली तीन पार्ट में डिवाइडेड है। ये जो ऊपर वाली चीज़ है इसको बोला जाता है दोस्तों लीवर, यानी ये जो है ऑपरेट कर सकता है। ये जो लीवर है इसको दोस्तों यहाँ से आप खोल देंगे तो इसको आप छोटा या बड़ा कर सकते हैं, और आगे रोलर है, किसी चीज़ को यहाँ से गुजरने से वो रोल करके निकल सकती है। इसको हम यहाँ कस देते हैं और यहाँ से आगे अगर हम बढ़ेंगे तो ये जो पार्ट है इसको बोला जाता है टॉप हेड। ये जो है हेड, इसके अंदर में लीवर के द्वारा जो भी आ, हमारा ऑपरेशन यहाँ पे ट्रांसफ़र होगा और ये हमारा ये वाले सेक्शन को ऑपरेट करेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं एनओ और एनसी लिखा हुआ है, यानी ये जो सेक्शन है वो एनओ एनसन है। तो दोस्तों एक एक करके इसके पार्ट को हम खोलने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले ये जो पार्ट है इसको खोलते हैं कि इसके अंदर में क्या है। अब मैंने दोस्तों इसको खोल दिया है, तो आप देख सकते हैं इसके अंदर में एक स्प्रिंग रिटर्न टाइप का प्लंजर लगा हुआ है। आप देख सकते हैं जैसे ही इसको मोड़ूंगा मैं इस तरीके से करूंगा तो वो क्या करेगा, हमारा ये जो लीवर है उसको अपनी पोजीशन में वापस लाने का काम करता है। इसके अंदर में एक छोटी सी स्प्रिंग लगी हुई रहती है। अब आप देख सकते हैं दोस्तों इसके पीछे में अगर मैं देखूं तो एक ये वाइट वाला पोर्शन है, ये क्या होता है, लीवर के जैसे जैसे ऑपरेट होने से ये क्या करेगा, आगे पीछे होगा और ये वाला जो वाइट पोर्शन है वो इसके अंदर में आए हुए इस ब्लू जो बटन है उसको दबाता है, यानी इसको पुश करने का काम करता है। ये वाला वाइट इसको पुश करेगा तो तुरंत हमारे यहाँ इसके अंदर में ये तीन नंबर और चार नंबर जो एनओ है और एक नंबर और दो नंबर जो एनसी है वो ऑपरेट हो गए, यानी जो नॉर्मली क्लोज है वो ओपन हो जाएगा और ये जो नॉर्मली ओपन है वो क्लोज हो जाएगा। तो दोस्तों इसमें कैसे होता है वो समझने के लिए मैं आपको इसको ओपन करके दिखा देता हूँ। ये हमने ओपन कर दिया, आप इसके अंदर में कांटेक्ट देख सकते हो। इसको और अच्छे से देखने के लिए मैं इसके ऊपर के इस कवर को भी खोल दूंगा। तो इसको भी मैंने खोल दिया, तो आप देख सकते हैं इसके अंदर में कुछ इस प्रकार से कांटेक्ट आप देख सकते हैं। यहाँ पे ये वाले जो है इस पट्टी के द्वारा यहाँ से वो जुड़ा हुआ है ये वाली पट्टी के साथ में, और ये वाला जो है वो अभी ओपन है। अगर मैं इस ब्लू वाली स्विच को जैसे ही दबाता हूँ तो वो ऊपर में जा रहे हैं और ये नॉर्मली क्लोज वाली स्विच है, नॉर्मल कंडीशन। जैसे ही मैं ऑपरेट करूँगा तो वो ओपन हो जाएगी और ऊपर जो नॉर्मली ओपन था वो क्लोज हो जाएगा। तो इसी तरीके से ये काम करता है। इसको मैं आपको एक ड्राइंग बना के समझाता हूँ। पे जो ऊपर वाले ये जो दो कनेक्शन है वो इस प्रकार रहेंगे और ये जो नीचे वाले कनेक्शन है वो कुछ इस प्रकार रहेंगे। और ये जो टेढ़ी लकीर सी बनी हुई है वो यहाँ पे इस प्रकार से आएगी। अब ये जो है वो इस प्लंजर के साथ जुड़ी हुई है। अब ये हुए हमारे नॉर्मली ओपन और ये हुआ हमारा नॉर्मली क्लोज। मगर इसको जब ऑपरेट किया जाएगा तो हमारा जो प्लंजर है वो इस तरीके से ऊपर चला जाएगा और ये हो जाएगा जो हमारा एनसी था वो हो जाएगा ओपन और जो हमारा नॉर्मली ओपन था वो हो जाएगा क्लोज। तो इसी प्रकार ये काम करता है दोस्तों। अब इसको हम क्या करते हैं, हमारे पास एक एलईडी है, ये वाली ये वाली लाइट के साथ इसको कनेक्ट करते हैं। अब यहाँ पे मैंने ये जो सबसे पहले वाला एनओ है, ये वाला नॉर्मली ओपन, वहाँ पे इसको कनेक्ट कर दिया है, आप देख सकते हैं। अब इसको मैं ये लीवर से ऑपरेट करता हूँ, आप देख सकते हैं ये लाइट चालू हुई, जैसे ही छोड़ दिया मैंने बंद हो गई, जैसे ही दबाया इसको प्रेस किया तो वो चालू हुई, जैसे ही लीवर को छोड़ दिया तो वो बंद हो गई। जब तक लीवर ऑपरेट रहेगा ये हमारी एलईडी चालू रहेगी और लीवर को छोड़ते ही वो बंद हो जाएगी। यानी ये जब हम इसको प्रेस करेंगे तो ये वाली कंडीशन आएगी और छोड़ते ही ये वापस इसी कंडीशन में आ जाएगा। अब इसको हम क्या करते हैं, ये वाला जो नॉर्मली क्लोज कंडीशन है इसमें लगा देते हैं। इसके कनेक्शन मैंने नीचे में जो एनसी है नॉर्मली क्लोज है उसमें कर दिया है, जिसकी वजह से ये जो एलईडी है वो चालू होगी। तो मैं क्या करता हूँ, पहले सप्लाई को ऑन करता हूँ। जैसे ही मैं सप्लाई को ऑन करूँगा तो ये हमारी एलईडी चालू रहेगी और जो लीवर ऑपरेट होते ही ये बंद हो जाएगी। तो देख सकते हैं आप दोस्तों, ये जो एलईडी है लीवर को ऑपरेट होने से बंद होगी और वो जो नॉर्मल कंडीशन रहेगी तब ये एलईडी चालू रहेगी। दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, एक लाइक को बनता ही है। और ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए और मुझे सपोर्ट करने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में।